तो ये प्रतिस थापन विदी है, सब्स्टिट्यूशन मेथट से हम कोश्चन को स्वार कर रहे हैं, तो देखना है, पहला कोश्चन है, x प्लस y एक्वल टू 14, इसको समी कड़े देंगे, और x माइनस y एक्वल टू 4, ये होगा equation number 2, ठीक है, अब हम क्या करते हैं, by equation number 1 लेते के दूसरी जगे इस्थापित करना कहलाता है, प्रतिस थापन सब्स्टिट्यूट करना, जिसे खिलाड़ी में होता है, cricket के खिलाड़ी में सब्स्टिटूट करना, football में सब्स्टिटूट करना, मतलब एक खिलाड़ी को निकाल करके उसकी जगे दूसरे खिलाड़ी को लेन substitution method होती है तो यहां भी क्या करेंगे हम प्रतिस्थापन मतलब किसी एक को निकालेंगे तो हमने क्या किया है एकस को इसी रखा वाई को उस तरफ ले जाएंगे काई का बन जाएगा माइनस का बन जाएगा इसको ले लेंगे हम equation number third हमने इसको किसे निकाला one से रखेंगे कहा पर इसको two में तो हम लिखते है put in equation number second यह न समेकरण 2 में मान रखने पर ठीक है इसका दर्मिकरण 2 में हम मान रख देते हैं यहाँ पर ठीक है समझ ना हम मान रखेंगे x का है ना x की value रखेंगे हम y और इसको ऐसे ही रखते तो minus y equal to 4 को हम कोई change नहीं करते है ठीक है value किसकी रखना है x की तो देखो x की value यहाँ कितने दिख रही है हमें तो दिख रहे हमे 14 minus y चौदा minus y दिख रही है तो हमने इस x की जगे इसकी value रख दी ठीक है अब यह दोनों हमें y minus minus की दिख रहे हैं तो दोनों plus हो जाएंगे बनेगा minus का 2y यह 4 अपनी जगे रहेगा जैसे ही 14 को equal के उस सरफ ले जाएंगे तो काई का बनेगा minus का minus का 2y वैसे ही रहेगा 14 में से 4, 14 में से 4 को घटा देंगे तो घटाने पर तो बनेगा 10 लेकिन चिन्न किसका लगेगा तो जिसकी लाठी उसकी बैस जिसका चिन्न बड़ा है उसी का चिन्न लगेगा ठीक है तो minus की संख्या बड़ी है इसलिए चिन्न लगेगा minus का यह minus से minus कट गया y equal to 10 यह multiply में दिख रहा है इसको भेज देते हम divide में तो 2 की table से कड़ जागा है 2 5s are 10 2 पंजे 10 तो यह भाई की value कितनी आ गई 5 अब देखो y की जब value आ गई है तो इसको हम put कर देते हैं इसमें इसको substitute क्या कर देते हैं पहले इसको यह substitute कर दिया अब इसको यहां कर देते हैं तो यहां पर value रखेंगे तो देखो by equation number 3rd summing number 3 से कहां रखेंगे इसमें रख दें देखो x equal to 14 minus y की value हमने रख दिया 5 चरो माइनस करते हैं तो 14 में से 5 गया तो कितना बचेगा 9 यह दोनों के answer आ गए यह question complete ठीक है important question 2021, 2023, 2024 मतलब 3 सालों से exam में आ गया 2025 में भी फिर से आ सकता है यह important question है ठीक है